हाय गाइज, कैसे हैं? उम्मीद करते हैं सभी लोग मस्त होंगे, मजे में होंगे और होठों पर खुशी और हंसी होंगे। आज दोस्तों आपको हम 12th का बायोलॉजी पढ़ाने वाले हैं। वो फर्स्ट चैप्टर समझ पाए ना, ये एनसीईआरटी बुक जो है इसको कवर करेंगे। ये पहला चैप्टर है, मेरा कवर फट चुका है, समझ रहे हैं ना, इसको अंत कर देंगे। हालांकि सब जगह स्टार्ट हो चुका होगा, है ना, लेकिन हम लास्ट किए, लेकिन आप याद रखिएगा, लेकिन फास्ट करेंगे। लास्ट है फिर भी फास्ट रहेंगे, ठीक है। इस बात को आप ध्यान देंगे। ये 12th का जो है ये सेशन है और आपका ये फर्स्ट लेक्चर है, समझ पाए ना, वीडियो में बता रहे हैं। और मोटिवेशन आप देते रहिएगा तो सिलेबस फटाफट खत्म होंगे, लेकिन मोटिवेशन नहीं देंगे तो सिलेबस डल रहेगा, है ना। और आपको हम, आ, आप हमको आप ही पर गर्व है, है ना। तो आप शुरू से अंत तक देखिएगा। बायोलॉजी का पांच गो यूनिट है। पहला है जनक, समझ पाए ना, दूसरा है अनुवांशिकी, तीसरा आपका Manav jivan mein Kalyan, चौथा है आपका क्या है, चौथा आपका है बायोटेक्नोलॉजी जिसको बोलते हैं Jay praudyogiki, और पांचवा है आपका पारिस्थितिक तंत्र, इकोसिस्टम, इकोलॉजी सिस्टम जिसको बोलते हैं, पर्यावरण से संबंधित। ये पांच यूनिट है। इसमें से पहला यूनिट है जीवों में जनन, reproduction in organism, reproduction in organism यानी जीवों में जनन। इसको आज देखते हैं। ये फर्स्ट लेक्चर बस शॉर्ट वीडियो रहेंगे, 10 से 12 मिनट का, लेकिन इसमें वो बात बताएंगे जो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होंगे। तो आइए देखते हैं Manglam Mani Pandey Sir का शो, बड़े ही जोश, बड़े ही उम्मीद, बड़े ही शोर के साथ। तो देखिए, सबसे पहले देखिए जीवों में जनन क्या है चैप्टर, जीवों में जनन, है ना, जीवों में जनन। बताइए जीवों में जनन क्या होता है? आपको पता है जीवों में जनन क्या होता है? आप जनन पहले से ही परिचित होंगे, आपने एट्थ में पढ़े होंगे, सेवंथ में पढ़े होंगे, नाइन्थ में पढ़े होंगे, टेंथ में पढ़े होंगे, अब 12th में पढ़ रहे हैं, तो आप कमेंट बॉक्स में छापिएगा जरूर। देखिए जनन किसे कहते हैं, तो आपको पता है कि जब एक जीव अपने ही जैसे, जब एक जीव अपने ही जैसे अन्य जीवों को, अन्य संतानों को उत्पन्न करते हैं, समझ पा रहे हैं ना, ऐसी प्रक्रिया क्या कहलाता है? जनन। क्या कहलाता है? जनन। क्या कहलाता है? जनन। बात समझ गए? जब एक जीव, सिंपल लैंग्वेज समझिए, जब एक जीव अपने ही जैसे दूसरे जीवों का निर्माण करते हैं, दूसरे जीवों का जन्म देते हैं, इसे ही बोलते हैं जनन। क्या बोलते हैं? जनन। आइए बोर्ड पर भी लिखे, उनको भी समझते हैं। क्या लिखे हैं, ध्यान दीजिएगा। जनन को बोलते हैं reproduction. क्या बोलते हैं? reproduction. आगे देखिएगा, जनन हम पढ़ाएंगे, अभी समझेंगे रफली मेथड, फिर इसको विश्लेषण करेंगे आगे। तो देखिए, जीवों द्वारा अपने समान, जीवों द्वारा अपने समान, देखिए थोड़ा बहुत अंतर होगा लेकिन अपने ही समान, अपने समान संतति यानी जीवों को उत्पन्न करने की क्षमता, उत्पन्न करने की क्षमता जनन कहलाता है। कौन सी कहलाता है? जनन कहलाता है। कौन सी कहलाता है? जनन। क्या कहलाता है? जनन। ठीक है, क्या कहलाता है? जनन। क्या है? जीवों द्वारा अपने जीव, जीवों द्वारा अपने समान जीवों यानी संतति को उत्पन्न करने की क्षमता ही क्या कहलाता है? जनन। बातें समझ में आ गए? हाँ सर समझ में आ गए। आगे देखिएगा, एक जगह रख दो ठीक रहेगा, रखो। आगे देखेंगे, यह पृथ्वी पर नोट पॉइंट में, क्या नोट पॉइंट में, यह पृथ्वी पर समान जाति यानी जीवों की सुनिश्चित करता है। क्या करता है? सुनिश्चित करता है। अब बताइएगा मतलब क्या जानते हैं ना सर, फिर से बोलिए। मतलब यहाँ पर कह रहा है कि एक जीव जो है ना अपने समान या अपने एविडेंस, अपने प्रजाति, अपने प्रमाण के जीवों को उपस्थित रखते हैं। बोलेंगे सर सर सर, जैसे जैसे आप ध्यान देंगे डायनासोर अभी विलुप्त प्राणी है, लेकिन उनके प्रजाति भी हैं, प्रजाति भी हैं कई रूप में, डायनासोर के रूप में नहीं, कई जीवों के रूप में है। ढेर सारे डोडो पक्षी, लेकिन उनके प्रजाति हैं, लेकिन वो विलुप्त हैं। बातें समझ में आ रहे हैं? यही कह रहा है कि जो जनन है ना अपने संतति को सुनिश्चित करने की क्षमता बनाए रखते हैं। तो यही हमने लिखे थे, या पृथ्वी पर समान जाति जीवों की सुनिश्चित करता है। मानव था जैसे मेरे दादा, मेरे दादा के पिता आज वो नहीं है, लेकिन अपने प्रजाति को छोड़ चुके हैं। मेरे दादे कुछ दिन में मर जाएंगे, अभी जिंदे हैं, उनके पिता अभी मेरे पिताजी हैं। अब हम जब अपने एडल्ट्स होंगे, अपने बुढ़ापे में रहेंगे, तो हम अपना प्रजाति छोड़ेंगे, वो अपना। तो इस प्रकार जीवों की सुनिश्चित चलते रहते हैं। और जीव में भी सेम कंडीशन होता है। बातें समझ में आ रहे हैं? बिल्कुल सर, हाँ समझ में आ रहे हैं। आगे देखते हैं, इसके बाद आप समझेंगे 12th के बायोलॉजी में आपको मजा आएगा। क्या जानते हैं? जनन चैप्टर पढ़ने में खुलकर आप पढ़ेंगे, मजे में पढ़ेंगे। अब इसके बाद आता है लाइफ स्पेन, जिसको बोलते हैं आप जीवन अवधि। जीवन अवधि क्या होता है इसको भी समझते हैं। समझे मतलब ना समझे, सुनिए। जब किसी जीव यानी किसी जीव के जन्म से लेकर, जन्म से लेकर उसके प्राक, उसके प्राकृतिक मृत्यु तक के समय को क्या बोलते हैं? जीवन जीवन अवधि कहते हैं। क्या कहते हैं? जीवन अवधि। बोलिएगा बीच में सर मार दीजिए तो वो प्राकृतिक मृत्यु नहीं हुआ, बीच में एक्सीडेंटल घटना हो गया वो प्राकृतिक मृत्यु नहीं हो गया। मतलब जब उनका अपने अस्तित्व में मृत्यु होंगे, मृत्यु होंगे उसको बोलेंगे आप जीवन अवधि। बोले सर फिर से समझाइए। आइए आपको कुछ जीवन अवधि का ए, देते हैं चार्ट, उसमें लिखते हैं, उसको समझाते हैं, तब आपको समझाएंगे एक जीवन की अवधि क्या होता है। जीवन की अवधि जैसे मनुष्य का आज पहले जीता था 80 से 100 साल, अभी भी बहुत सारे 100 साल जी रहा है, एक दो साल में और मर जाएगा, है ना? नहीं तो वो सब पहले मानव का आजीवन अवधि था, 100 साल तक जी सकता है। अभी 60 से 70, नहीं 60 से 70, अब धीरे धीरे में हो जाएगा 30 से 40, ऐसा होगा क्या एक समय में। लेकिन आप ध्यान देंगे कुछ जीव लिखते हैं उनकी अवधि, पहले ये आप समझ गए बोर्ड पर जो लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है?
कि जीवन अवधि किसे कहते हैं, लाइफ स्पेन। किसी जीव के जन्म से लेकर प्राकृतिक मृत्यु तक के समय को क्या बोलते हैं, जीवन अवधि। इसको स्क्रीनशॉट लिखिए और आपको ये चार्ट देते हैं, इसको समझ लेते हैं। धन्यवाद लीजिए। अब आइए, अब देख लीजिए लाइफ अवधि जिसको बोलते हैं, लाइफ स्पेन। यहाँ देखिए हमने लिखे हैं क्या है, ऑर्गेनिज्म, शॉर्टकट में लिखे, वक्त भी कम है। उसके बाद लाइफ स्पेन, मेरा बैटरी कम है, ठीक है। आगे देखिए, उसके बाद यहाँ पर ऑर्गेनिज्म, यहाँ पर लाइफ स्पेन, मतलब कौन जीव कितना तक जीवित रहता है उसी का यहाँ पर चार्ट लिखा है। आप एक बात ध्यान देंगे, आकृति और आकार पर निर्भर नहीं करता है। कहिएगा कैसे सर नहीं करता है, तो आइए आप देखिए कैसे नहीं करता। देखिए जैसे गुलाब का पौधा जानते हैं पांच से सात ईयर तक चलता है, कितना, पांच से सात ईयर। उसके बाद धान आप खेती किए होंगे तीन से चार, तीन से सात महीना का इसका लाइफ स्पेन है। बरगद का 400 प्लस ईयर है, कितना, 400 प्लस ईयर, बाप रे बाप, 400 प्लस ईयर। केला का दो से तीन साल, कुत्ता का 22 साल, कुत्ता का कितना है 22 साल। तितली का एक से दो वीक, एक से दो वीक, मतलब एक से दो सप्ताह। उसके बाद फल मक्खी, बटरफ्लाई जिसको बोलते हैं, उसका है दो वीक, कितना है, दो वीक, कितना है, दो वीक। अब बताइए, अगर हम तुलना कर लेते हैं, तोता, तोता का कितना है, 140 ईयर। अब बताइए 140 ईयर इतना छोटा, इतनी चुकी होगा तोता, आप तो पाले होंगे, मैं मीठो मीठो करवाए होंगे, लेकिन देखेंगे इतना बड़ा गुलाब का पौधा है, इसका देखेंगे पांच से सात पांच से सात ईयर, तोता का देखेंगे 140 ईयर। और किसी से तुलना कर लीजिए, मगरमच्छ को देख लीजिए, ये सो, ये कब तक जीता है, 60 साल। लेकिन ये देखिए तोता को, ये 140, इससे कई गुना बड़ा होगा। इसको टुकड़ा टुकड़ा काट कर बनाएंगे तो दस को तोता बन जाएगा। लेकिन ये कितना जीता है, 140 ईयर। इनका जो लाइफ स्पेन है वो है 60 ईयर। मतलब इसका कहने का मतलब सीधा सीधा है कि ये ना ही आकार ना ही आकृति पर निर्भर करता है, ये हर जीवों का अपना अपना लाइफ स्पेन होता है। ऐसा नो बोलिए सर, एस सर। घोड़ा का देखेंगे 40 से 50 ईयर, कछुआ का देखेंगे 100 से 150 ईयर, कौवा का देखेंगे 15 वर्ष, गाय का देखेंगे 22 ईयर्स। बोलेंगे सर यहाँ पर कुत्तों के ईयर 22 वर्ष और गायों को 22 वर्ष, हाँ इनका लाइफ स्पेन इतना ही है मेरे साथियों। आगे देखेंगे हाथी को, हाथी को 50 से 60 ईयर्स, 50 से 60 ईयर्स, समझ पाए ना। और कछुआ के देखेंगे, कछुआ के, कछुआ 100 से 1.5 साल, लेकिन हाथी कछु हाथी को टुकड़ा टुकड़ा काट के बनाएंगे 1000 कछुआ निकल जाएगा, इतनी हित्ती चुकी रहबे करता है। लेकिन ये कितना जीता है, 100 से 150 साल, लेकिन ये 50 से 60 साल में डेथ हो जाता है।
मतलब कि आकार आकृति पर निर्भर नहीं करता है, तो करता कौन चीज पर है? अपने लाइफ स्पेन पर। जिस जीवों का जितना जितना लाइफ स्पेन है वो आप चार्ट को याद रखेंगे, कभी आपको एनसीईआरटी बुक में आपको भरने को मिलेगा, है ना, तो किताब में हो। चलिए ढाई दबार आप एगो स्क्रीनशॉट लीजिए, तब फिर इनको समझते हैं। क्या देखेंगे? जनन के प्रकार। तो जनन के प्रकार में आप देखेंगे कि जनन दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के? दो प्रकार के। कितने प्रकार के? दो प्रकार के। पहला एक में होता है लैंगिक जनन, दूसरा में क्या होता है? अलैंगिक जनन। क्या होता है? अलैंगिक जनन। बोलिए सर, दसवां में पूछता है बिहार बोर्ड कि लैंगिक जनन और अलैंगिक जनन में अंतर बताइए। बिल्कुल पूछता है, नौवां में पूछता है, आठवां में पूछता है, सातवां में पूछता है। आप ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन का मतलब। तो 12th में पूछ दिया तो कौन बड़ी बात है, लेकिन आपका सीरीज है तो हम बता रहे हैं। देखिए जनन के दो प्रकार हैं, लैंगिक और अलैंगिक। अब बोलिएगा सर लैंगिक जनन किसे कहते हैं, तो एक दूसरे बोलेगा सर अलैंगिक जनन किसे कहते हैं। तो पता है आपको कि लैंगिक जनन में नर और मादा दोनों का युग्मक संलयन होता है। अरे जाओ नो, क्या है, बीच में ट्रैक्टर जाता है रोड से, धूम मचैले, पता है आप सबको। क्या है लैंगिक जनन, क्या कि नर और मादा के संलयन को क्या बोलते हैं? लैंगिक जनन। क्या बोलते हैं? लैंगिक जनन। इसमें दो विपरीत लिंगों की आवश्यकता होती है। तो बोलिए सर अलैंगिक जनन में, अलैंगिक जनन में दो विपरीत लिंगों की आवश्यकता नहीं होती है, अपोजिट है नहीं। आप देखिएगा ये जो है ना एक कोशिका जीवों में होते हैं। अलैंगिक जनन किसमें होता है? अलैंगिक जनन किसमें होता है? एक कोशिका जीव में, जबकि ये बहुकोशिका जीवों में होते हैं, बहुकोशिका जीवों में। बातें समझ में आ रहे हैं? हाँ सर समझ में आ रहे हैं। इसको हम एक्सप्लेन करेंगे और डिटेल से, काफी मजेदार होगा, इसमें विभेद भी करवाएंगे वो मजेदार तरीके से नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। लाइक जरूर करेंगे, सब्सक्राइब जरूर करेंगे। मेरी मेहनत आपको थोड़ी सी दिखाई दे रहे होंगे, जरूर आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, अपने दोस्तों के साथ में शेयर करेंगे।